उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में Yogi Adityanath ने दोबारा शपथ ली। उनके साथ ही बावन मंत्रियों ने भी शपथ ली है। वैसे देखा जाए तो मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण के बाद किस तरह का एजेंडा रहेगा इसकी चर्चा होती है, लेकिन एक चर्चा और हमेशा होती है, वो ये कि मंत्रिमंडल पर किसकी छाप है। इस बार भी ये चर्चा हो रही है और ये कहा जा रहा है कि क्या ये मंत्री Yogi Adityanath की पसंद के हैं या इनमें से ज्यादातर मंत्री संगठन या आरएसएस की पसंद के हैं, यानी मंत्रिमंडल पर किसकी छाप है। तो हम आपको बताते हैं कि इसके पीछे क्या है। बात दरअसल ये है कि जिस तरह से इन मंत्रियों का चयन किया गया है उसके लिए पहले से इन मंत्रियों के बारे में या संभावित मंत्रियों के बारे में हम कह सकते हैं फीडबैक लिया गया था। जो पहले से मंत्री थे उनके बारे में उनका रिपोर्ट कार्ड देखा गया, उनके विभाग का कामकाज देखा गया। तो वहीं जो विधायक पहली बार मंत्री बने हैं उसमें उनके क्षेत्र में उनका किस तरह का काम है, उनके लिए क्या फीडबैक है, ये भी देखा गया। जो बाहर से आए हैं, ऐसे भी कुछ मंत्री बने हैं, उनके लिए ये देखा गया कि उनका बैकग्राउंड अपना क्या है। ये रिपोर्ट कार्ड इसलिए देखा गया क्योंकि इस मंत्रिमंडल के लिए सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो परफॉर्मेंस का है, यानी मोदी फैक्टर हम कह सकते हैं, क्योंकि हमेशा रिजल्ट ओरिएंटेड काम करने की उम्मीद रहती है नरेंद्र मोदी की अपने मंत्रियों से, अपनी टीम से। उसी तरह का एक मंत्रिमंडल उत्तर प्रदेश में भी बनाने की कोशिश की गई है। एक और खास बात है, जिस तरह से अनुभवी और युवा चेहरों का एक तालमेल बनाने की कोशिश की गई, उससे बिल्कुल साफ है कि बैलेंस रखने की या संतुलन रखने की कोशिश की गई है। पर इससे भी बड़ी बात क्या है, यानी मंत्रिमंडल पर किसकी छाप है, ये बात अभी भी है। तो ये बात साफ हो जाएगी इस तरह से कि जो मंत्री हटाए गए हैं, 22 मंत्री हटाए गए हैं, उसमें वो कद्दावर नाम है डॉक्टर दिनेश शर्मा, श्रीकांत शर्मा, सिद्धार्थनाथ सिंह, महेंद्र सिंह, मोहसिन रजा, यानी वो चेहरे जो योगी के पहले कार्यकाल में बहुत ज्यादा प्रभावी थे, कद्दावर नेता थे, संगठन के इसमें से कुछ करीबी थे और जिनको अपने विभाग के कामकाज को लेकर के जिनकी पहचान थी, या हम कह सकते हैं बीजेपी की सरकार का, प्रदेश सरकार का चेहरा था। लेकिन उनसे 20 बढ़ने वाले चेहरों को उनकी जगह ले लिया गया। इसके पीछे यही तथ्य है कि सामने बड़ा लक्ष्य 2024 के रूप में है और 2024 के प्लान में जो भी फिट बैठा उसको लिया गया, चाहे उसकी वजह से उन लोगों को हटाना पड़े जो संगठन के करीबी हैं, चाहे उसकी वजह से उन लोगों को हटाना पड़े जो किसी और वजह से पार्टी के करीब थे या सरकार में महत्वपूर्ण भूमिका में थे। यानी 2024 ही वो कीवर्ड है जो इस पूरे मंत्रिमंडल के लिए एक ऐसा शब्द है, हम कह सकते हैं, एक ऐसी संख्या है जो आ, जि, जिस बात का सबसे ज्यादा ध्यान रखा गया। अब उनको देखते हैं जिनको लिया गया, उससे ये बात और साफ हो जाएगी। जिस तरह से केशव मौर्य को फिर से डिप्टी सीएम बना दिया गया है, जबकि सिराथू से उनको पल्लवी पटेल से पराजय का सामना करना पड़ा था, उस तरह से बिल्कुल साफ है कि उनका जो ओबीसी वोट बैंक में पकड़ है उसको देखा गया, क्योंकि वो उसके लिए उन्होंने केशव मौर्य ने बहुत काम किया है, तो इससे पार्टी ने उनका कद नहीं घटाया है, उनको फिर से पराजय के बावजूद फिर से वो मौका मिला है। वहीं अगर हम बात करें तो कई ऐसे नाम जो चौंकाने वाले हैं, उसमें दयाशंकर मिश्र दयालु का नाम प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र Kashi से है, वाराणसी से है, जो 2014 में आए थे पार्टी में, लेकिन उनको, वो किसी सदन के सदस्य नहीं है, लेकिन उनको मंत्री बनाया गया, उनको शपथ दिलवाई गई है, क्योंकि वो व्यवहार कुशल हैं, वो आ, सामने आकर के लोगों की मदद करते हैं, काम करते हैं, ऐसा उनके बारे में फीडबैक मिला। एक बहुत बड़ा नाम जो लगातार चर्चा में था, इस पूरे चर्चा में, क्योंकि जब से बहुमत मिली थी उसके बाद से चर्चा में था, वो है ब्रिजेश पाठक का नाम, जिनको दूसरा डिप्टी सीएम बनाया गया है। वो इसलिए कि वो ब्राह्मण चेहरा तो है ही, लेकिन वो जिस तरह से उनकी उपलब्धता है, जिस तरह से वो सर्वसुलभ है, उसको देखते हुए उनको एक तरह से हम कह सकते हैं कि 2024 के प्लान में वो फिट बैठ रहे थे और उनको उसकी जगह दी गई है और उनका कद बहुत ज्यादा बढ़ाया गया है कि आगे वो पार्टी के लिए इस प्लान के तहत काम करेंगे। उसी तरह हम कह सकते हैं कि एक जो सबसे युवा चेहरों में से एक चेहरा है वो दानिश आज़ाद अंसारी का है। मोहसिन रजा को हटाया गया, दानिश आज़ाद अंसारी को रखा गया, तो मोहसिन रजा को इसलिए क्योंकि वो अपनी कम्युनिटी में यानी मुसलमानों में उस तरह से अपना नेतृत्व साबित नहीं कर पाए, और जबकि वो बीजेपी का चेहरा थे, मुस्लिम चेहरा, लेकिन कई ऐसे ऐसे मौके आए जब वो मुस्लिम कम्युनिटी के नेता नहीं साबित हो पाए। दानिश आज़ाद अंसारी युवा हैं और वो आ, कैडर के हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े हैं और अंसारी समुदाय से आते हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि पसमांदा मुस्लिम्स को लेकर के बीजेपी ने जो प्लान तैयार किया है उसका वो एक हिस्सा है, स्ट्रेटेजिक हिस्सा है। तो बात बिल्कुल साफ है, 22 मंत्री हटाए गए, जो रखे गए नए मंत्री, इसके अलावा जो किसी सदन के सदस्य नहीं है ऐसे भी लोगों को मंत्री पद की शपथ दिलाई गई। इसमें सिर्फ एक बात है कि जातीय संतुलन साधने की कोशिश की गई, काम देखा गया, पूरा गणित देखा गया, लेकिन 2024 का ध्यान सबसे ज्यादा रखा गया। इसमें पूर्व नौकरशाह ए के शर्मा भी हैं जिन्होंने पूर्वांचल में बड़ा काम किया है, और असीम अरुण पूर्व आईपीएस भी हैं। यानी कि जिस तरह से अब योजनाएं लागू होंगी, जिस तरह से काम होगा, जिस तरह से कार्यशैली होगी, उसमें ये पूर्व आईएएस और आईपीएस की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। तो हम कह सकते हैं न योगी की, न संगठन की, न आरएसएस की, ये टीम है 2024 की। वीडियो जर्नलिस्ट संदीप दुबे के साथ शिल्पी सेन, UP Tak, लखनऊ।